देखिए आपका आज का पहला क्वेश्चन दे रहा है कि भारत की प्रथम नदी घाटी परियोजना कौन सी थी? तो इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा दामोदर घाटी परियोजना थी। अगला क्वेश्चन है कि विश्व की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो नील नदी इसका सही उत्तर हो जाएगा। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है कि अशोक ने किस धर्म को अपना लिया था? तो बौद्ध धर्म को अपनाया अपनाया था। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है कि भारत का संविधान कब लागू किया गया था? तो छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को लागू किया गया था। अगला क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय महिला आयोग अधिनियम किस वर्ष संसद द्वारा पारित किया गया था? तो उन्नीस सौ नब्बे में किया गया था। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है कि मोटर गाड़ियों से निकलने वाली गैस कौन सी है? तो कार्बन मोनोऑक्साइड है। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि सोने की शुद्धता को किसमें परिभाषित किया जाता है? तो इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा सोने का जो शुद्धता होता है इसको हम कैरेट में मापते हैं। अगला क्वेश्चन है कि गुब्बारों को भरने के लिए किस गैस का प्रयोग किया जाता है? तो हाइड्रोजन गैस का प्रयोग किया जाता है। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है कि भारत में हीरे की खान कहाँ पाया जाता है? तो सबसे ज़्यादा आपका हीरे का खान जो है ये आपका आंध्र प्रदेश और छत्तीसगढ़ राज्य में पाया जाता है। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि सती प्रथा का अंत करने के लिए किस नेता को हम जानते हैं? तो राजा राम मोहन के प्रयासों के द्वारा ही सती प्रथा का अंत किया गया। तो इसे आप अच्छे से याद रखिएगा कि सती प्रथा का अंत किसके द्वारा किया गया था? तो राजा राम मोहन के प्रयासों के द्वारा ही किया गया था। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है कि राष्ट्रगान को गाने में अधिकतम कितना समय लगता है? तो बावन सेकंड लगता है। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है कि कॉर्नवालिस द्वारा अस्थायी बंदोबस्त की पद्धति को कब लागू किया गया था? तो इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा सत्रह सौ अस्सी ईस्वी में लागू किया गया था। अगला क्वेश्चन है कि साइमन कमीशन भारत कब आया था? तो उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी में आया था। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है कि जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था? तो तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी को हुआ था। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है कि अजंता की गुफाएं किस राज्य में स्थित है? तो जो आपका अजंता की गुफा है ये आपका महाराष्ट्र राज्य में स्थित है। अगला क्वेश्चन है कि भारत छोड़ो आंदोलन कब शुरू किया गया था? तो आठ अगस्त उन्नीस सौ बयालीस को शुरू किया गया था।
इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है कि आज़ाद हिंद फौज की स्थापना किसने किया था? तो सुभाष चंद्र बोस के द्वारा किया गया था। अगला क्वेश्चन है कि दिल्ली चलो का नारा किसने दिया था? तो इसका भी सही उत्तर आपका हो जाएगा सुभाष चंद्र बोस के द्वारा दिया गया था। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है कि भाखड़ा नांगल परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो सतलज नदी पर स्थित है। देखिए इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन दे रहा है कि हीराकुंड बांध किस राज्य में स्थित है? तो उड़ीसा राज्य में स्थित है। अगला क्वेश्चन है कि किस मच्छर के काटने से डेंगू ज्वर होता है? तो इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा इंडीज मच्छर के काटने से होता है। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है कि जल का आपेक्षिक घनत्व अधिकतम होता है तो चार डिग्री सेल्सियस पर होता है। अगला क्वेश्चन है कि नील क्रांति का संबंध किससे है? तो मत्स्य उत्पादन से आपका नील क्रांति का संबंध है। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है कि सफ़ेद क्रांति का संबंध किससे है? तो सफ़ेद क्रांति का संबंध आपके दुग्ध उत्पादन से है। अगला क्वेश्चन है कि कौन सा राज्य मसाला उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? तो इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा केरल राज्य है। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है कि क्षेत्रफल में भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? तो क्षेत्रफल में आपका सबसे बड़ा राज्य आपका राजस्थान है। लेकिन अगर आपसे बात करेगा कि जनसंख्या में सबसे बड़ा राज्य कौन सा है तो इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा उत्तर प्रदेश राज्य है। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि छोटा नागपुर पठार की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा पारसनाथ चोटी है। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है कि भारत में अभ्रक का सर्वाधिक उत्पादन कौन से राज्य से होता है? तो झारखंड राज्य से होता है। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है कि भारतीय सशस्त्र सेनाओं का प्रमुख सेनापति कौन होता है? तो राष्ट्रपति होता है। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है कि सौर ऊर्जा किससे प्राप्त होता है? तो सौर ऊर्जा आपका सूर्य से प्राप्त होता है। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है कि अंतरिक्ष की दूरी नापने के लिए कौन सा सही इकाई है? तो अंतरिक्ष अंतरिक्ष की जो आपकी दूरी है इसको प्रकाश वर्ष के माध्यम से मापा जाता है। तो आप अच्छे से याद रखिएगा कि अंतरिक्ष की दूरी कैसे मापी जाती है, तो प्रकाश वर्ष से मापा जाता है। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है कि विद्युत बल्ब में भरी जाती है, तो विद्युत बल्ब में आपका नाइट्रोजन गैस भरा जाता है। अगला क्वेश्चन है कि गुब्बारे में कौन सी गैस भरी जाती है? तो गुब्बारे में आपका हीलियम गैस भरा जाता है और इसके साथ भी आपका हाइड्रोजन गैस भी भरा जाता है, लेकिन सबसे ज़्यादा आपका जो गैस है ये आपका हीलियम भरा जाता है। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है कि प्राथमिक रंग कौन से हैं? तो प्राथमिक रंग आपके तीन होते हैं, एक आपका लाल होता है, एक आपका हरा होता है और एक आपका नीला होता है। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है कि वह यंत्र जो रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित परिवर्तित कर दे उसे क्या कहते हैं? तो उसे आपका बैटरी कहा जाता है। देखिए इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन दे रहा है कि अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने क्या खोजा था? तो पेनिसिलिन की खोज की थी। अगला क्वेश्चन है कि भारत का सबसे छोटा राज्य कौन सा है? तो इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा गोवा राज्य है। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है कि भारत में ब्लू सिटी के नाम से किस शहर को जाना जाता है? तो जोधपुर को जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है कि सूर्य एक क्या है? तो सूर्य आपका एक तारा है, और कैसा तारा है? तो सूर्य आपका एक युवा तारा है। तो आप अच्छे से याद रखिएगा कि सूर्य कैसा तारा है, तो सूर्य आपका एक युवा तारा है। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है कि सम्राट अशोक किसका उत्तराधिकारी था? तो बिंदुसार का उत्तराधिकारी था। अगला क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान को पहली बार कब संशोधित किया गया था? तो उन्नीस सौ पचास ईस्वी में किया गया था। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है कि सिंधु घाटी सभ्यता का बंदरगाह कौन कौन सा था? तो लोथल था। और अगर लोथल की बात करें तो लोथल आपके गुजरात में भोगवा नदी के तट पर स्थित था। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि जैन धर्म में महावीर को क्या माना जाता है? तो जैन धर्म में महावीर को वास्तविक संस्थापक माना जाता है। देखिए इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि मगध के उत्थान के लिए कौन सा शासक उत्तरदायी था? तो इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा बिंबिसार था। अगला क्वेश्चन है कि भारत में सशस्त्र बलों का सर्वोच्च सेनापति कौन होता है? तो राष्ट्रपति होता है। इसके आगे आपका देखिए छियालीस नंबर क्वेश्चन दे रहा है कि सिखों का प्रमुख त्यौहार कौन सा है? तो बैसाखी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि लौह पुरुष किस महापुरुष को कहा जाता है? तो सरदार पटेल को कहा जाता है। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है कि आर बी सी का निर्माण कहाँ होता है? तो अस्थि मज्जा में होता है। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि संपूर्ण भारत के कितने प्रतिशत भाग पर पर्वत एवं पठार का विस्तार है? तो इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा अट्ठाईस दशमलव आठ परसेंट भाग पर हमें देखने को मिलता है। इसके आगे आपका देखिए आज का लास्ट क्वेश्चन दे रहा है कि संपूर्ण भारत के कितने परसेंट क्षेत्रफल पर मैदान का विस्तार हमें देखने को मिलता है? तो चौवालीस परसेंट भाग पर हमें देखने को मिलता है मैदान का। तो आज हमने आपके जीके से महत्वपूर्ण पचास एम सी क्यू लगाए। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलिए आज।